देखो आज हमारे कौन बनेगा करूरपती में कोई आप्शन नहीं है सीधा आपको जवाब देना है चार आप्शन नहीं फोनो फ्रेंड नहीं फिफ्टी फिफ्टी नहीं कुछ नहीं सीधा जवाब लेकिन जशरी राउन दोस्तों कैसे हो आप सब आज के व्लोग में आप सभी का स्वागत है आज है रवी वार चुटी का वार यह भी घर पे है पापा भी खाना खा लिये ममी ने खाना खा लिया और फिलाल आज परी की तब यह थोड़ी डाउन है तोड़ा एटमोस्पेर आपको पत आज का व्लोग इसलिए इंटरस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज तक हमने जित्रे भी व्लोग बनाए है क्योंकि आज तक हमने जित्रे भी व्लोग बनाए है क्योंकि आज यह जो व्लोग है वो यह को डेडिकेड़ है क्यों डेडिकेड़ है क्योंकि वो हनुमान जी का कैसी भक्ती है क्या नॉलेज है उसके पास हनुबान जी से जुड़ा हम एक सेशन करने वाले है यश के शाद मैं और यश फादर सेंड डूओ वाला सेशन होने वाला है जिसमें नॉमली मैं आपके सवालों के जवाब देता हूं आज मैं यश को कुछ सवाल पूछूंगा और उसके जवाब वो देने वाला है क्या सवाल होंगे कैसे होने वाला इस सेशन वीडियो को आखिर तक जरू देखिएगा क्योंकि क्या पता शायद आपको वो नॉलेज ना हो जो यश के पास है कहीं बार कैतना कि हम भी बच्चों से सीख सकते हैं तो प्लीज आप वीडियो क आखिर तक जरू देखिएगा अच्छा लगे व्लोग तो लाइक और शेर जरू करिएगा नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकोन को दबाईए ताकि आने वाले नए नए इंटरस्टिंग व्लोग हमारे फैमिली से जुड़े Q&A व्लोग सब आप सबसे पहल हमारे हनुमान जी के छोटे से भक्त रेडी है हम खेलेंगे कौन बनेगा करोरपती आज हम चलो यश का नॉलेज टेस्ट करते हैं मैं कुछ सवाल पूछने वाला हूँ और इससे हमें पता चलेगा कि यश के पास कैसा नॉलेज है ठीक है मैं आपको 10 सवाल पूछने वाला ह हनुमान जी से जुड़े जी मीलियम हाड कुछ भी होगा मगर हनुमान जी से जुड़ा होगा दोस्तों क्या लगता है आपको यश सारे जवाब सही दे पाएगा चाह आज के कंटेस्टन एक करोड रुपे जीट पाएंगे तो दिल थाम के रखिये प्रभू का नाम लेकर हम इस क्विज यानि ये कौन मेने का करोड़ पदी के शुरुआत करते हैं जैशी राम और आपके स्क्रीन पे है पहला सवाल हनुमान जी लक्षमन जी को ठीक करने के लिए कौन सी जड़ी बूटी लेकर आये थे हनुमान जी लक्षमन जी को ठीक करने के लिए संजी उनी बूटी लाये थे क्या बात है सही जवाब तालिया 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 ये कमेंट में आप भी दे सकते हैं जवाब क्विज्ट के साथ साथ आपका भी नॉलेज टेस्ट हो जाएगा दोस्तों और कम्पिटर जी दूसरा सवाब आपके स्क्रीन पर हनुमान चाले साथ किस ने लिखी थी? क्या लगता है आपको यह सही जवाब है देखो आज हमारे कौन बनेगा करूरपती में कोई option नहीं है सीधा आपको जवाब देना है, चार option नहीं, फोनों फ्रेंड नहीं, 50-50 नहीं, कुछ नहीं, सीधा जवाब लेकिन हमें पता है कि आप हनुमान जी के भक्त हो मगर इस बार भी आपने सही जवाब दिया और आंसर है गो स्वामी तुसिदार जी ये तालिया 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 कॉम्पिटर जी सवाल पेश करें आपके स्क्रीन पे हैं तीसरा सवाल हनुमान जी माता सीता से पहली बार कहां मिले थे कॉम्पिटर जी अशोक वाटिका को लॉग कर दीजे और यह भी सही जवाब अभी दिल की धर्गने बढ़ रही है धीरे धीरे अभी आपके सवाल थोड़े टाफ होते जाएंगे कॉंपिटर जी सवाल बताईए और यह है आपके स्क्रीन पर चौथा सवाल अशोक वाटी का नस्ट करने के लिए हनुमान जी को रावन ने कौन सी सजा दी थी अशोक वाटी का नस्ट करने के लिए रावन ने हनुमान जी को पूछ जलाने की सजा दी थी उच में आग लगा दी थी, सही जवाब, क्या बात है, हनुमान जी ने पूरी लंका ही जला दी थी क्या बात, very good, very good, देखो, दीरे-दीरे question स्टफ हो रहे हैं कमड़र जी, 500 सबाल बताईए, और ये है आपका सवाल, हनुमान चालेसा में कितनी चौपाईयां है हनुमान चालिसा में 40 चौपाई है अमसर इतना easy यह आ आ है और वैसे तो अब देखा जाए तो हनुमान चालिसा बर्ड में ही 40 हा है, यानी 40 40 चौपाई है, सही जवाब दोер तालिया बजाईये चलिए, आगे बढ़ते है कमपडर जी, अगला सवाल हनुमान जी को ग्यान से सुनना बहुत इंपॉर्टन सवाल है हनुमान जी को उनकी शक्तिया किसने याद दिलाई थी? हनुमान जी को उनकी शक्ति जामवन जीने याद दिलाई थी Are you sure? Yes Confidence देखो अफसूस नहीं करना पड़ेगा क्योंकि ये जामवन जी सही जवाब है तालिया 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 वेरी गुड़ वेरी गुड़ और वो ही एक क्षण था जिससे हनुमान जी को उपनी सारी शक्तिया याद आ गई थी और हनुमान जी ने एक ही छलांग में समुद्र को पार कर लिया था आगे बढ़ते हैं आठवे सवाल के लिए ध्यान से सुनियेगा हनुमान जी ने रावन की कैद से किस देवता को बचाया था हनुमान जी ने रावन की कैद को रावन की कैद में शनी देव को बचाया था कैद से शनी देव को बचाया था वेरी गुड़् तालिया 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 वेरी गुड और इसलिए तो जो भग्त हनुमान जी कि भक्ती करता है उस पर शनी देव की कुदृष्टी नहीं पड़ती तो हनुमान जी की भक्ती जरूर करिएगा दोस्त सवाल और हैं कैसा लग रहा है आपको दर दर कोड़ा है क्योंकि अभी हार सवाल आने वाले हैं हार सवाल आने वाले हैं देखो इसकी एक्जाउंस भी चल रही है और ये भी answers दे रहा है मतलब पैरलल अपनी स्कूल की study भी follow कर रहा है और कहते हैं धार्मिक Q&A भी दे रहा है बहुत अच्छा लग रहा है I'm very proud of you बेटा 9th सवाल नौवास सवाल है कंपड़ जी सवाल बताईए हनुमान जी किनके रुद्र अवतार है हनुमान जी महादेव के रुद्र अवतार है Are you sure? Yes सही जवाब ये हनुमान जी हमारे महादेव जी के रुद्र अवतार है जैसे हमारे महादेव इतने भोले है वैसे हमारे प्री हनुमान जी भी इतने भोले है और इसी के साथ देवियो सज्जनो स्क्रीन पर आएगा दसवा सवाल पूरे एक करोण रुबे के लिए कैसा फील हो रहा है आपको द्यान से देखेगा कोई लाइफ लाइन नहीं है आपके पास सीधा सवाल जवाब आप समझ के दीजेगा ठीक है दस्वा सवाल कम्पिटर जी अपने स्क्रीन पर लाई क्या है हनुमान जी की अस्ट सिद्धियों के नाम रुमान जी के अस्ट सिद्धियों का नाम है अरिमा महिमा गरिमा लगिमा प्राक्ते प्राकामिया ए इशिवया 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 इशित्वा वशित्वा क्या बात है और आप जीत गए है एक करोर रुपे मेरे पास आज वर्ट्स नहीं है दोस्तो आपको कैसा लगा ये हमारा फादर संडू वाला कौन बनेगा करोडपती जिसमें आपने यश के नौलिज को परखा ये कहता ना कुछ ना कुछ करता रहता है हनुमान चालेसा के मीनिंग को भी डे बाई दे समझ रहा है लास्ट क्वेशन में थोड़ी गडबर होने वाली थी आंसर में बगर एट लास्ट कहता है हनुमान जी के भक्त को कभी भी कहता है ना कोई अर्चन नहीं आती प्रभू वो बुद्धी दे ही देते हैं और वो आपकी डिवांड है तो हमारी कौन बनेगा करोड़ पती वाले एपीसोडस हम वापस लाएंगे जिसमें अमिला वच्चन बाय बनूंगा और यश आएंगे कंटस्टन बनके तो आपको अगर ऐसे एपीसोडस वापस देखने हैं कौन बनेगा करोड़ पती वाले तो प्लीज आप कमेंड में डालियागा जिसमें हम धार्मिक सवालों के जवाब कोई क्यों के क्यों करेंगे जिसमें आप अपने बच्चों को भी बता सकते हैं इससे काप कुछ नया सीख सकते हैं ठीक है जशी राँ दोस्तों उमीड करता हूँ यश्का और मेरा कौन बनेगा करोड़ पती बाला सेशन आपको अच्छा लगा अभी फिलाल मेरा शूट भी पूरा हुआ है सेशन था भगत जुड़े थे अगलग स्टेट से हमारे पास अज देखो आपको परी से मिलाता हूँ आप परी के खबर पूछ लो थोड़ी बिमार है बिचारी को तोड़ा वाइरल फीवर हो गया आप प्रे करिएगा अनुमान जी से की बड़ी जल्दी ठीक हो जाए क्या हो गया सीजन चेंज हो गई है वो चेंज को जसे थोड़ा मतलब हलो याश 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 नाज पता है बहुत अच्छा कॉन बनेगा करोड़ी वाला my देखुट मेन कि बाल में मैं सुई थी तब अभी मैं देख रहु हूं मतलब खुद नहीं मतलब वीर होंवकि क्ल में सब तैयारी की थो मैं वही देख रहेग हैं क्यूकि कल मैंस का है और यश का परसे ऐसे अद्र सबजेक्ट ही है लेकिन कभी-कभी वह गल्ती करते Help घो भुभी देखरे हो की उसन मुद्धन कि लोमेना नहीं कही च्रेकी हुआ है हनु और अचे मतलब कोई आंसर उसका गलती तबया है जो मेने संस दिए हैं वो उसमें hoc ने साही तरही सवाल किये वो गुड बॉय है वो बहुत अभी काफी इंप्रुमेंट आई है और पता है आपको आज हमारा मेरा और यश कर क्यू ने सेशन था जिसमें यश ने अब देखना जब फाइनल वीडियो देखो रहा है ना आप फाइनल वीडियो देख लेना ना नहीं देखोंगी देखोंग दोस्तों उमीद करता हूँ आज का व्लॉग जो की बिल्कुल अलग था आप सभी को पसंद आया यश का टैलेंट कैसा लगा प्लीज बताइएगा कमेंट में लाइक और शाय ज़रूर करना नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइक अना बना ताकि अने वारे आप सबस्क्राइब करना ना भूलिएगा दोस्तों ऐसे ही प्यार और सपोर्ट करते रहें और यश के लिए एक लाइक तो बनता है कमेंट ज़रूर करिएगा और जल मिलेंगे एक और इंट्रेस्टिंग व्लॉग के साथ तब तब तक जैशी राम गुडबाइग बाइग झाल यचाँ दूलिए 15 घिए सूलिए 15 घिए 3 तोस्तों थाइगा प्यार को शोजरेस्टिंग एक लिए मुड़ागा खिते बाद आल वझ म एक लिए बादेंगाल्ट जा एक लिए भी और आ खिते लिए वागजा के टूलिए 6